नागपुर म्यूजिक क्लास जा रही छात्रा ने उसे दिन दहाड़े अपहरण कर गैंगरेप किए जाने की झूठी जानकारी देकर सोमवार को शहर पुलिस की नींद उड़ा दी थी। जी हां, जहां नौ घंटे की पड़ताल के बाद वारदात की पुष्टि नहीं होने से देर रात तक पुलिस को जांच की दिशा ही बदलनी पड़ी। संबंधित छात्रा ने अपने प्रेम विवाह के लिए अपहरण का खुद ही ड्रामा रचा था। घंटों की पड़ताल में खुलासा हुआ।
नागपुर के कलमना पुलिस स्टेशन के तहत सोमवार को एक छात्रा का अपहरण कर उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया था। अधिकारी पुष्टि कर इस मामले पर पुलिस विभाग ने संदेह भी जताया था। खुद पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार इस मामले की गंभीरता को देखते हुए बर्डी पुलिस स्टेशन पहुंचे थे, जिन्होंने शाम होते होते दुष्कर्म होने की खबर पर मुहर भी लगा दी थी। बावजूद इसके देर रात बाद इस मामले में नया मोड़ आया और सच्चाई ये निकली कि छात्रा ने खुद के विवाह के लिए खुद के अपहरण की झूठी खबर छपवा दी, जिससे पुलिस विभाग के ही होश उड़ गए। उन्नीस वर्षीय छात्रा काटोल मार्ग पर रहती है, वह म्यूजिक सीख रही है। सीताबर्डी के एक म्यूजिक क्लास प्रशिक्षण हासिल कर रही है। छात्रा के अनुसार वह सुबह नौ बजे घर से रवाना हुई। साढ़े नौ बजे वेराइटी चौक से पैदल रामदास पेठ जा रही थी। रामदास पेठ में लेंड्रा पार्क के पास कार में सवार दो युवक उसके पास आकर ठहरे। उन्होंने पता पूछने के बहाने कलना परिसर ले जाकर बलात्कार किया। दिन दहाड़े अगवा कर गैंगरेप की शिकायत से पुलिस में खलबली मच गई। पुलिस आयुक्त ने इस मामले को बेहद गंभीरता से लिया। जांच के इसी बीच शहर पुलिस महिला पुलिस अधिकारियों पूछताछ दौरान भी छात्रा आरोपियों के बारे में गुमराह कर रही थी। छात्रा के परिजनों से पता चला कि वो प्रेम विवाह के लिए अपने परिजनों से अनुमति मांग रही थी, लेकिन उसके परिजन नहीं माने। इस कारण उस छात्रा ने खुद के अपहरण की झूठी कहानी बनाकर सभी को गुमराह किया। इस बात का खुलासा देर रात को होने की जानकारी सूत्रों द्वारा बताई गई है।